गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम करने जा रहे हैं आपकी worksheet number 60 subject science class ninth हमारी डेट 25 नवंबर के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है स्ट्रक्चर ऑफ एटम। जो एटम है उसका स्ट्रक्चर कैसा है, जो किसने दिया, रदरफोर्ड मॉडल ऑफ एटम ने। रदरफोर्ड ने जो स्ट्रक्चर दिया, कल हमने पिछली वर्कशीट थी उसमें हमने कंप्लीट किया था थॉमसन का एक्सपेरिमेंट, है ना, कि थॉमसन ने क्या क्या बताया, जो वाटरमेलन है कैसे वाटरमेलन को कंपेयर किया एक एटम से, जो उसके अंदर बीज होते हैं उनको इलेक्ट्रॉन बोला गया है ना, समझाने के लिए उसने किसका एग्जाम्पल लिया, वाटरमेलन का। तो आज हम पढ़ेंगे रदरफोर्ड के बारे में कि रदरफोर्ड ने क्या क्या एक्सपेरिमेंट किया और किस तरीके से उसने एटम को स्ट्रक्चराइज किया। ठीक है, अब देखो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए रदरफोर्ड मॉडल ऑफ एटम है क्या। हमें पता है कि जो प्रोटॉन है वो किसने डिस्कवर किया है, ई गोल्डस्टीन। ठीक है, जैसे कि कल की वर्कशीट में भी क्वेश्चन था कि इलेक्ट्रॉन किसने डिस्कवर किया है, इसका कल हमने पढ़ा था ये आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताओगे कि किसने इलेक्ट्रॉन को डिस्कवर किया। पिछली वर्कशीट में इसका आंसर मैं आपको बता चुकी हूँ, लिखवाया भी था। तो आज प्रोटॉन का है, प्रोटॉन को किसने डिस्कवर किया, ई गोल्डस्टीन ने। आप मुझे कमेंट्स में बताओगे इलेक्ट्रॉन किसने डिस्कवर किया है। ठीक है, इससे पता लगेगा कि आपने वो देखी भी है कि नहीं, अच्छे से समझने की कोशिश की है, लर्न भी करते हो कि नहीं। ठीक है, तो चलो अब देखो, इलेक्ट्रॉन तो ई गोल्डस्टीन ने डिस्कवर किया है, किससे पहले, सॉरी प्रोटॉन डिस्कवर किया है ई गोल्डस्टीन ने, किससे पहले, इलेक्ट्रॉन से पहले। ठीक है, इलेक्ट्रॉन से भी पहले डिस्कवर हो चुका है प्रोटॉन। उसके बाद जो अर्नस्ट रदरफोर्ड है वो उसको इंटरेस्ट था ये जानने में, in knowing about the arrangement of electrons, की जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उनको हम कैसे अरेंज कर सकते हैं। ठीक है, इलेक्ट्रॉन्स को किस तरीके से, भाई इलेक्ट्रॉन्स चारों तरफ है या इलेक्ट्रॉन से बीच में है, किस तरीके से है इलेक्ट्रॉन्स, ये जानने में उसको इंटरेस्ट था एक एटम के अंदर कैसे इलेक्ट्रॉन्स के अरेंजमेंट है। अब देखो, तो उसने क्या किया, एक एक्सपेरिमेंट किया अल्फ़ा पार्टिकल के साथ, which alpha particles were made to fall, मतलब क्या किया कि उसने अल्फ़ा पार्टिकल्स को एक गोल्ड फॉइल के ऊपर क्या करवाया, गोल्ड फॉइल के ऊपर उसने उसके पार्टिकल्स को स्ट्राइक कराया। ठीक है, तो उसने कंक्लूड किया कि जितना भी स्पेस है एक एटम के अंदर वो ज़्यादातर खाली है और जो इलेक्ट्रॉन्स है वो न्यूक्लियस के अराउंड सर्कुलर पाथ में घूमते रहते हैं। ठीक है, अच्छे से भी नीचे आपको ये जो एक्सपेरिमेंट है इसमें आपको बताती हूँ। मेन चीज़ तो आपको यहीं से समझ में आ गई, रदरफोर्ड ने क्या कंक्लूड किया, ही कंक्लूडेड कि जितना ज़्यादा स्पेस है, ज़्यादातर जो स्पेस एटम के अंदर वो क्या है, खाली है, एम्प्टी है, और जो न्यूक्लियस है वो, जो इलेक्ट्रॉन है वो न्यूक्लियस के चारों तरफ घूमते रहते हैं। ठीक है, अब देखो क्या था उसका एक्सपेरिमेंट, उसने एक्चुअल में किया क्या था। Rutherford alpha particle scattering experiment हम इसको बोलते हैं। उसने क्या किया, एक गोल्ड फॉइल लिया, फॉइल पेपर आपने देखा होगा ना, तो उस तरीके का आपको वो सिल्वर कलर का होता है, तो उसी तरीके से एक पतली सी शीट उसने क्या ली, एक गोल्ड फॉइल, ये दिख रहा है ना आपको, वैसे ही गोल्ड का उसने एक फॉइल लिया जो thousand atom thick of thousand atom मतलब एक एटम के से थाउज़ेंड टाइम्स वो क्या है, मोटा है, क्योंकि एटम ही इतना छोटा होता है, हम उसको अपनी आँखों से देख ही नहीं सकते। तो थाउज़ेंड एटम ये दिखने में आपको बड़ा लग रहा है, लेकिन ये बहुत ही पतला है, ठीक है। क्योंकि आप खुद देख लो, जो आपकी अपने किचन में देखा होगा फॉइल पेपर जिसमें आप खाना डाल के लाते हो, सिल्वर कलर का एक पेपर होता है, कितना पतला सा होता है ना, उसी तरीके का ये फॉइल पेपर है। तो उसने उस गोल्ड फॉइल को सेलेक्ट किया उसकी हाई मेलिएबिलिटी के लिए, क्योंकि वो मेलिएबल ईजी होता है। आपको पता है ना गोल्ड की जो गोल्ड है वो कितने ईजिली मेलिएबल होता है, हम कितनी सारी जो ज्वेलरी है हमारी वो सब बनाते हैं गोल्ड से। तो जो गोल्ड है वो उसकी मेलेबिलिटी की वजह से उसने गोल्ड को चूज़ करा and alpha particles were bombarded on it, और अल्फा पार्टिकल्स को उसके ऊपर गोल्ड फॉइल के ऊपर उसने क्या कराया, स्ट्राइक कराया, ठीक है। तो जो अल्फा पार्टिकल्स थे वो क्या है, पॉजिटिवली चार्ज हीलियम आयंस है, ठीक है। अल्फा पार्टिकल्स क्या है, alpha particles are positively charged helium ions, ठीक है। तो जो अल्फा पार्टिकल्स हैं उनको were expected to reflected as the atom has proton it, proton in it. जो अल्फा पार्टिकल्स है वो टकरा के वापस रिफ्लेक्ट होके आ जाएँगे, क्योंकि जो एटम है उसके अंदर प्रोटॉन्स है। ये एक्सपेक्ट, ये उम्मीद तो यही थी ना, क्योंकि हम तो, हमें तो पता है कि जो एटम्स है उसके अंदर प्रोटॉन्स होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो प्रोटॉन से टकरा कर एटम के अंदर से जो अल्फा पार्टिकल्स है वो वापस आ जाएँगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो एक्सपेरिमेंट दिखाया हुआ है आपको, ये क्या है आपका गोल्ड फॉइल है, ये क्या आपका अल्फा पार्टिकल है, इसको यहाँ से डायरेक्ट हमने क्या किया, इसको स्ट्राइक कराया, तो कुछ पार्टिकल्स यहाँ पे ऑब्जर्व हमने क्या किया, देखो ऑब्जर्वेशन क्या है कि most of the fast moving alpha particles pass straight through the gold foil, की जितने ज़्यादातर अल्फा पार्टिकल्स थे ये आर पार निकल गई, स्ट्रेट फॉइल के फॉइल से पीछे निकल गई, ठीक है, क्रॉस कर लिया। और जो some of the particles were deflected by small angle, और कुछ जो पार्टिकल्स थे वो क्या हो गई, कुछ छोटे छोटे एंगल से डिफ्लेक्ट हो गए, मतलब वापस टकरा कर वापस आ गई। और one out of every twelve thousand particles, बारह हज़ार में से एक ऐसा पार्टिकल मिल रहा था जो रीबाउंड हो रहा था। रीबाउंड का मतलब उसी जहाँ से वापस, जहाँ से वो गया था उसी रास्ते से वापस आया। डिफ्लेक्ट तो हो गया कि इधर डिफ्लेक्ट हो गया, लेकिन रीबाउंड क्या हो गया, यहीं से गया था और यहीं से आ गया, रिफ्लेक्ट हो गया। तो ये देखो यहाँ से आपको दिख रहा होगा एटम लेवल पे, ये क्या हो गया आपका न्यूक्लियस है, ठीक है। तो यहाँ से कुछ तो ये आर पार आपको दिख रहे हैं, आर पार निकल गई, और कुछ अल्फा पार्टिकल्स ऐसे डिफ्लेक्ट हो गई, मुड़ गई, ठीक है। लेकिन बीच में यहाँ पर जो बीच में ये दिख रहा है आपको, ये यहाँ से जाके वापस इधर आ गया, ठीक है। अब देखो रदरफोर्ड मॉडल ऑफ एटम, जो रदरफोर्ड मॉडल ऑफ एटम में क्या है, इनकी ऑब्जर्वेशन के हिसाब से, एक्सपेरिमेंट के हिसाब से रदरफोर्ड ने एक मॉडल एटम का जो बनाया था उसमें क्या था कि जो पॉजिटिवली चार्ज थे, जो पॉजिटिवली चार्ज था वो सेंटर में था, न्यूक्लियस के बीचों बीच था, जिसको हमने नाम दिया न्यूक्लियस का, ठीक है, कि कुछ ना कुछ एटम के बीच में है एक पॉजिटिवली चार्ज जिसको हम क्या बोलते हैं, न्यूक्लियस बोलते हैं। Nearly all the mass of atom is concentrated in it. जितना भी मास है एटम का, जितना बाहर है, वो सारा इस न्यूक्लियस में होता है मोस्टली। कुछ परसेंट तो साइड में भी होता है, लेकिन मोस्टली न्यूक्लियस में ही ज़्यादा वेट होता है। तो जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो, दूसरा पॉइंट क्या है, जो इलेक्ट्रॉन्स है वो रिवॉल्व करते हैं, घूमते हैं न्यूक्लियस के अराउंड सर्कुलर पाथ में, गोलाई में ऐसे गोल गोल, ये जैसे न्यूक्लियस हो गया, इसके चारों तरफ इलेक्ट्रॉन्स है वो घूमते हैं। थर्ड है the size of the nucleus is very small. जो न्यूक्लियस का साइज है वो बहुत ज़्यादा छोटा है as compare to size of atom. Atom का ही इतना छोटा होता है, उससे भी बहुत छोटा है न्यूक्लियस का साइज। जो रेडियस है न्यूक्लियस की उसको मान लीजिए ten to power five times less than the radius of atom. जो रेडियस की, जो एटम की जो रेडियस है उसके ten to power five times छोटा है क्या, जिस किसका रेडियस, न्यूक्लियस का रेडियस, ठीक है। ये दो तीन पॉइंट्स हैं जो रदरफोर्ड के मॉडल से हमें पता लगे। अब देखो ड्रॉबैक्स क्या थे इसकी, क्या खामियां रह गई थी रदरफोर्ड मॉडल ऑफ एटम में। तो देखो जो रेवोल्यूशन है इलेक्ट्रॉन्स का, जो इलेक्ट्रॉन्स चारों तरफ घूम रहे थे सर्कुलर पाथ में, गोलाई में, किसके अराउंड, न्यूक्लियस के around, is not expected to be stable, वो स्टेबल नहीं थे, ठीक है। As the electrons are charge particles, हमें पता है कि जो इलेक्ट्रॉन्स है वो कैसे हैं, चार्ज पार्टिकल्स, उन पे चार्ज होता है। कौन सा चार्ज होता है, माइनस का, नेगेटिव चार्ज होता है। They shall radiate energy while they move in circular path. जैसे जैसे वो घूम रहे हैं तो जो उनकी एनर्जी है, कुछ तो एनर्जी भी रिलीज कर रहे होंगे ना, वो कोई एनर्जी तो लग रही होगी अगर वो घूम रहे हैं तो। And will ultimate lose energy. और अगर किसी भी चीज़ में एनर्जी लग रही है तो वो हमेशा हंड्रेड परसेंट तो रह नहीं सकती, तो वो एनर्जी है वो वेस्ट भी होगी, है ना, वो लूज भी होगी, कम भी होगी। As a result they will fall in the nucleus. और ऐसे ही वो कम होते होते वो क्या करेंगे, न्यूक्लियस के अंदर जाके गिर जाएंगे, ठीक है। लेकिन जो एटम्स हैं वो हमें स्टेबल मिले, लेकिन ये सब नहीं हुआ, क्योंकि अगर हम अपना लॉजिक जो जितना हमें पता है कि भाई जो एनर्जी लग रही है किसी भी चीज़ में तो एनर्जी तो कम भी होती है, ठीक है, हंड्रेड परसेंट एनर्जी तो हमेशा रहती नहीं है, तो एनर्जी कम होगी तो एटम्स जो इलेक्ट्रॉन्स है वो तो न्यूक्लियस के अंदर घुस जाने चाहिए, ठीक है। तो ये बात जो रदरफोर्ड है वो नहीं एक्सप्लेन कर पाया, क्योंकि इस जो इसने जो वो रखा था जो इसके मॉडल के हिसाब से, तो वो क्या हो जाना चाहिए, जो इलेक्ट्रॉन्स है उसको ये अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पाया। तो क्या हुआ, वो स्टेबल नहीं, उस स्टेबिलिटी को नहीं प्रूव कर पाया कि इलेक्ट्रॉन्स है जो कि वो स्टेबल, उसकी जो स्टेबिलिटी उसको नहीं प्रूव कर पाया। जबकि जो एटम्स है वो तो स्टेबल ही है, ये तो हमें पता ही है। इसी तरीके तभी तो वही एटम है, एग्जिस्ट कर रही है कोई चीज़, वो स्टेबिलिटी है उसके अंदर, तभी तो एग्जिस्ट कर रही है। तो जो Rutherford model of an atom है वो एक्सप्लेन नहीं कर पाया इस फैक्ट को, ठीक है। तो ये हो गई ड्रॉबैक्स। अब चलते हैं हमारे क्वेश्चन आंसर्स पे। तो फाइव क्वेश्चंस आज आपकी वर्कशीट में गिवन है, तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, Which metal was used by कौन सा मेटल यूज किया था अर्नस्ट रदरफोर्ड ने अपने एक्सपेरिमेंट में? तो लिखोगे आप आंसर में गोल्ड फॉइल। क्या यूज किया था उसने? गोल्ड यूज किया था, ठीक है। ये हो गया क्वेश्चन वन। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। क्वेश्चन नंबर टू क्या है? क्वेश्चन नंबर टू में है what were the observation made by Rutherford. जो रदरफोर्ड है उसने क्या क्या ऑब्जर्वेशन की? तो ऑब्जर्वेशन क्या होंगी? Most of the fast moving alpha particles passed straight through the gold foil. जितने ज़्यादातर जो फास्ट मूविंग पार्टिकल्स अल्फा पार्टिकल्स है वो गोल्ड फॉइल से सीधा पार निकल गई, और जो कुछ पार्टिकल्स है वो डिफ्लेक्ट हो गई बाय स्मॉल एंगल्स, छोटे छोटे एंगल से वो वापस मुड़ गए। और एक ट्वेल्व थाउजेंड पार्टिकल्स में से एक ऐसा था जो अपीयर हो रहा था रीबाउंड, मतलब वापस जाकर वापस आना, ठीक है, उसी लाइन से। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर टू। ये तीन आपकी ऑब्जर्वेशन हमने रदरफोर्ड मॉडल से देखी। क्वेश्चन नंबर थ्री है which subatomic, uh, subatomic particles are present in the nucleus and in the circular paths in the atom. कौन सा सबएटॉमिक पार्टिकल है वो न्यूक्लियस के अंदर है और सर्कुलर पाथ में जो एटम है उस एटम के जो चारों तरफ है घूमता है वो कौन सा सब एटॉमिक पार्ट है? तो हमें पता है जो न्यूक्लियस के अंदर है जो प्रोटॉन्स है वो सब एटॉमिक पार्टिकल्स हैं जो न्यूक्लियस के अंदर हैं, और इलेक्ट्रॉन्स ऐसे सब एटॉमिक पार्टिकल्स हैं जो सर्कुलर पाथ में घूमते रहते हैं एटम के एटम के अंदर, ठीक है। तो ये हो गया आपका question number three. Question number fourth, question number four में क्या है? Write the main future features of Rutherford model of atom. Rutherford model के फीचर्स लिखने हैं, तो आप लिखोगे on the basis of his observation from the experiment Rutherford proposed a model of the atom as. Rutherford ने अपने मॉडल ऑफ एटम को रखा किस तरीके से कि फर्स्ट पॉइंट है, तीन पॉइंट्स है, देखो वन टू थ्री, ये थ्री पॉइंट्स है। पहला कि there is positively charge centre in the atom, कि सेंटर में एक पॉजिटिव चार्ज है जिसको हम बोलते हैं nucleus. Nearly all the mass of atom is concentrated in it, जितना भी मास है वो सारा इस न्यूक्लियस के अंदर ही होता है एटम का। दूसरा जो इलेक्ट्रॉन्स है वो रिवॉल्व करते हैं किसके अराउंड? न्यूक्लियस के अराउंड सर्कुलर पाथ में, चारों तरफ उसके गोल गोल घूमते रहते हैं। उसके बाद जो साइज है न्यूक्लियस का वो बहुत छोटा होता है as compare to size of atom, atom से भी बहुत छोटा होता है। कितना छोटा होता है? जो न्यूक्लियस की रेडियस है वो ten to power five times, यहाँ पे बेटा वन हंड्रेड फाइव टाइम्स लिखा हुआ है, इसको आप ठीक करके लिखोगे ten to power five times, ठीक है। Ten to power five times कम होती है किससे? रेडियस ऑफ न्यूट्रॉन, ठीक है। ये आप क्या करोगे? Ten to power five times. तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर फोर। अब लास्ट क्वेश्चन है जो आपकी वर्कशीट का वो है question number five. Question number five में है हु डिस्कवर्ड प्रोटॉन, प्रोटॉन किसने डिस्कवर किया और अल्फा पार्टिकल्स क्या हैं? तो लिखोगे proton was discovered by E Goldstein, E Goldstein ने प्रोटॉन को डिस्कवर किया।
और अल्फ़ा पार्टिकल्स क्या हैं? पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल्स हैं जिसके अंदर दो प्रोटॉन्स होते हैं और दो न्यूट्रॉन्स होते हैं। और ये किसके होते हैं? आइडेंटिकल होते हैं किससे? Nucleus of helium atom are identical to nucleus of helium atom. ये हो गया क्वेश्चन नंबर फाइव। तो ये फाइव क्वेश्चंस आज आपकी वर्कशीट में गिवन थे। आई होप अच्छे से आपको पांचों क्वेश्चंस के आंसर्स समझ में आ गए हैं और पूरी वर्कशीट भी। कोई भी डाउट है आपको पूरी वर्कशीट में तो कमेंट सेक्शन में आप मुझे बता सकते हैं। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Thank you and have a great day.